ट्रेड का चौका। अमोल जी, पहले आपसे शुरुआत करेंगे, बताइए कहाँ पर देख रहे हैं ट्रेड के मौके?
जी नमस्ते। जैसे आज बैंकिंग Stocks में एक्टिविटी है तो प्राइवेट बैंक्स आउट परफॉर्म कर रहे हैं, तो मैं Axis Bank के साथ जाना चाहूंगा पोजिशनल पॉइंट ऑफ व्यू से। 1210 के आसपास मैंने पिक किया था, अभी थोड़ा सा ऊपर है stock. Positionally point of view से मुझे लग रहा है कि 1250 और 1260 ये दोनों टारगेट्स निकल के आ रहे हैं और स्टॉप लॉस रहेगा उसका 1184। प्रॉमिसिंग फॉर्मेशन है, रेंज से बाहर निकल चुका है स्टॉक, बुलिश कैंडल है आज। मुझे लगता है आने वाले दिनों में ये टेक्निकल सेटअप कंटिन्यू रहता है तो ये स्टॉक में अच्छा खासा एक फ्रेश अप ट्रेंड रैली आ सकता है। दूसरा मैं Coforge के साथ जाना चाहूंगा, 5350 के आसपास है, ये भी पोजिशनली है, 5650 और 5700 टारगेट्स निकल के आ रहे हैं और स्टॉप लॉस है उसका 5220। इंटरेस्टिंग फॉर्मेशन है, एक बाउंस बैक के बाद एक कंसोलिडेशन हुआ है और स्टॉक में कहीं ना कहीं लग रहा है कि ये चार्ट्स पे दिख रहा है कि हायर डबल बॉटम फॉर्मेशन के बाद एक रिवर्सल फॉर्मेशन हुआ है। मुझे लगता है ये अगर फॉर्मेशन कंटिन्यू रहता है तो Coforge भी आने वाले दिनों में एक अच्छा खासा टेक्निकल बाउंस बैक दे सकता है।
हम्म तो ट्रेंड के साथ रहिए। Coforge आज IT Stocks चल भी रहे हैं, IT और बैंक्स दोनों में अच्छी बाइंग, तो उसी के साथ जाइए। Coforge पाँच हज़ार पाँच हज़ार छः सौ पचास सत्तावन सौ के टारगेट के लिए। और इसके अलावा Axis Bank भी अच्छा लग रहा है, यहाँ पर भी आप तेजी करके चल सकते हैं। बारह सौ पचास और बारह सौ साठ के लेवल्स दिखाई दे रहे हैं। और अभी कुछ देर पहले और अच्छी बाइंग भी नजर आ रही है बैंकिंग स्टॉक में, जो सुबह तक नहीं चले थे। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, कुछ चुनिंदा मिड कैप बैंकों में भी अच्छी बाइंग अब देखने को मिल रही है, तो इस पर भी नजर रखिए। चलिए रवि, आप भी बताइए, आप ट्रेड के मौके कहाँ पर देख रहे हैं?
देखिए पूजा जी, मैं थोड़ा डिफेंसिव चलता हूँ, एक बुलिश है एक बेयरिश, और आ, इस समय अगर आप देखें तो बेयरिश कैंडल भी हावी हो रही है निफ्टी पे और बुलिश कैंडल भी बैंक निफ्टी पे हावी हो रही है। लेकिन इन सबसे अलग एक स्टॉक है कैस्ट्रॉल इंडिया, आज पॉजिटिव ट्रेंड में है और यहाँ पर करंट लेवल पर एक मौका दे रहा है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए भी बाय का और शॉर्ट टर्म इंट्राडे ट्रेडर के हिसाब से। तो कैस्ट्रॉल इंडिया को करंट लेवल पर करना है बाय, टारगेट होगा 220 का और स्टॉप लॉस रखिए 198 का। दूसरा मैंने कहा बेयरिश कैंडल, रेड कैंडल भी अच्छी लग रही है और इस समय रेड में जाते हैं तो मुझे लगता है कि IndiGo करंट लेवल पर फ्यूचर में, यानी कि जो लोग फ्यूचर में ट्रेड करते हैं ये उनके लिए ट्रेड है। कैश वाले जो है वो चाहे तो यहाँ पर अपने अगर पीछे बाय कर रखा है तो स्टॉक बुक कर ले फ्रेश, इस हिसाब से सेल की स्ट्रेटजी ना ले। तो करंट लेवल पर सेल की स्ट्रेटजी 4000 तक के लेवल्स आ जाएंगे। स्टॉप लॉस देखते हैं तो यहाँ पर 4300 के स्टॉप लॉस से आपको चल, आपको चलने की राय है। मुझे ऐसा लगता है दोनों स्टॉक मार्केट अप हो या डाउन हो, दोनों ही आपको एक साइड से प्रॉफिट देते हुए नजर आएंगे।
हम्म तो Interglobe Aviation फ्यूचर levels में आप बिकवाली करके चलिए 4000 के टारगेट के लिए, और कैस्ट्रल इंडिया यहाँ पर भी आप तेजी करके चलिए 220 के टारगेट के लिए। तो इस माहौल में थोड़ा डिफेंसिव अगर आपको प्ले करना है तो ये दो स्टॉक्स पर सलाह दी जा रही है रवि की तरफ से। और इसके अलावा ट्रेंड के साथ जाएंगे तो बैंकिंग स्टॉक्स, IT stocks चुनिंदा अभी भी मौके उस पर नजर आ रहे हैं, तो उसके लिए Axis Bank, Coforge जैसे स्टॉक्स पर आप नजर रखिए। इस बीच कुछ और भी स्टॉक्स में एक्शन दिखाई दे रहा है। इसमें आज हम देख रहे हैं कि फर्टिलाइजर स्टॉक्स में काफ़ी अच्छी तेज़ी है। चंबल फर्टिलाइजर, आरसीएफ, Fact जैसे स्टॉक्स आज चल रहे हैं और खबर आ रही है कि जीएसटी में फर्टिलाइजर स्टॉक्स को लेकर कुछ, फर्टिलाइजर कंपनियों को लेकर कुछ फैसला हो सकता है। रिकमेंडेशन भी जा चुकी है, देखना होगा क्या कुछ कदम वहां से उठ निकल कर आता है। लेकिन शानदार तेजी है, सात से आठ परसेंट की मजबूती, और अब जो चुनिंदा स्टॉक्स नहीं चल रहे थे वहां पर भी अच्छी बाइंग नजर आ रही है। फर्टिलाइजर स्पेस में अमोल जी कोई स्टॉक है आपको जहां पर अभी भी मौके दिखाई दे रहे हैं एंट्री लेने के लिए?
ये दो दिन से स्पेशली सेकंड हाफ से कल से इसमें बुलिश मोमेंटम पकड़ा है। पैटर्न अभी भी बुलिश है, थोड़ा सा टेम्पररी ओवरबॉट है, इसके लिए थोड़ा सा मैं संभल के चल रहा हूँ। बट अगर किसी को ट्रेंड फॉलो करना है या कोई ब्रेकआउट ट्रेडर, I think मुझे एक Fact अच्छा लग रहा है, I think 880 का एक सपोर्ट है उसको, ये इसके ऊपर जब तक रहता है तब तक ये जो ब्रेकआउट टेक्सचर है वो कंटिन्यू रह सकता है। ऑन the higher side अगर मैं देखता हूँ तो ये nine fifty, nine fifty five, nine sixty five तक इसमें रैली आ सकता है। दूसरा, मैं आरसीएफ के साथ भी अगर जाऊंगा तो थोड़ा वेट करूंगा, क्योंकि आज गैप अप ओपनिंग है और उसके बाद एक थोड़ा सा एक डल पीरियड ऊपरी लेवल पे आ रहा है, तो आरसीएफ के लिए मैं वेट करूंगा। बट अगर मैं चंबल को देखूं, चंबल फर्टिलाइजर्स में, तो एक चंबल, चंबल फर्टिलाइजर्स में यस 460 का एक सपोर्ट रहेगा। जब तक 460 के ऊपर चंबल फर्टिलाइजर्स है, I think ये बुलिश मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा, ब्रेकआउट टेक्सचर भी जो बना हुआ है वो कंटिन्यू रहेगा और आने वाले दिनों में ये stock in fact four, four eighty five, four ninety, one five hundred तक भी मीडियम टर्म में जाने के चांसेस यहाँ से दिख गया है।
चंबल फर्टिलाइजर्स का स्टॉक की बात करें तो 485, 490 और 500 तक के टारगेट्स इस स्टॉक पर दिए जा रहे हैं। हमने फर्टिलाइजर स्टॉक्स की तो बात कर ली, शुगर सेक्टर पर भी नजर डालते हैं, यहाँ पर भी काफी एक्शन है। Shree Renuka Sugar, Balrampur Chini, Triveni इंजीनियरिंग सभी शेयरों में आ, करीब 8 से 15% की तेजी आज के ट्रेडिंग सेशन में दिखाई दी है। आ, कुछ रिपोर्ट्स आई है कि शरद पवार ने गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की है आ, कि जो एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं शुगर पर वो निकाल देने चाहिए और एथेनॉल ब्लेंडिंग पर भी जो रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए हैं उसको भी निकाल देने चाहिए, जिसके चलते फार्मर्स को फ़ायदा हो सकता है। लेकिन शुगर एनालिस्ट का मानना है कि ग्लोबल प्राइसेस ऑलरेडी घट चुके हैं, तो शायद अगर एक्सपोर्ट्स अलाउ भी किए जाते हैं तो इतना खास कुछ फ़ायदा शुगर कंपनियों को नहीं होगा। ये तो हुई फंडामेंटल रीज़न, टेक्निकल वजह भी जान लेते हैं। रवि, क्या लगता है शुगर शेयरों पर त्रिवेणी इंजीनियरिंग, Balrampur चीनी और Shree Renuka Sugar?
देखिए आशीषा जी, शुगर की चर्चा तभी होती, तभी मीठा अच्छा लगता है जब आपका बजट का हलवा बन रहा होता है, और जब बजट का हलवा आने वाला होता है तो ये सारे शेयर किसी न किसी रीजन से भागना शुरू हो जाते हैं। मौका मिलता है इन्वेस्टमेंट करने का, और अभी चूंकि इनका अगर देखा जाए तो अभी वो एक्सपेक्टेशन कंटिन्यू है, थोड़े बढ़ते हुए नजर आएंगे, लेकिन बजट के बाद सबसे हाथ जोड़ लीजिएगा, सबसे निकल जाइएगा, क्योंकि जितना आपको अभी आपको दे रहे हैं उससे ज्यादा ये लेते हुए वापस नजर आएंगे और प्रॉफिट में आपका नुकसान हो सकता है। लेकिन अभी फिलहाल आपने Shree Renuka Sugar की बात की, देखिए अट्ठावन रुपए का टारगेट यहाँ पर करंट लेवल से दिखाई दे रहा है। और दूसरी तरफ अगर बलरामपुर चीनी को फोकस करते हैं तो मुझे लगता है कि काफी अग्रेसिव हो चुका है, 450 तक के लक्ष्य यहाँ पर आते हुए नजर आ सकते हैं। धामपुर शुगर की अगर बात कर लेते हैं तो वो भी आ, काफी अच्छी तेजी में है और इस समय दो सौ साठ रुपए के आसपास के लेवल्स यहाँ पर दिखा सकता है। एक जो स्टॉक अच्छा लगा है वो है बजाज हिंद, जो अभी भी चल रहा है, मुझे लगता है अड़तालीस रुपए तक अभी बजाज हिंद आपको जाता हुआ नजर आएगा। तो ये एक अग्रेसिव ट्रेड यहाँ पर देखने को मिलेंगे। लेकिन एक स्टॉक जो मैं आपकी चर्चा में और दिखा लाना चाहता हूँ, because आप सारे स्टॉक्स का मोमेंटम देखते ही, वो है आ, ईद पैरी। इस समय चल रहा है वो साढ़े सात परसेंट ऊपर, तो यहाँ पर अभी थोड़ा सा वेट करिए, मुझे ऐसा लगता है कि ये 810 के आंकड़े को छू सकता है। तो पूरे शुगर स्पेस में तेजी है, ट्रेंड ही आपका फ्रेंड है, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, प्रॉफिट बढ़ाइए, लेकिन फ्रेश इन्वेस्टमेंट करने में सोच समझ कर करिए, जिस पे बता रहे हैं सिर्फ उसी पे करिए, बाकी थोड़े से रिस्क जनरेट कर सकते हैं। तो आप मेरे हिसाब से अभी शुगर में जब तक बजट है तब तक कोई करेक्शन मिलता है तो डिप पे लेते चलिए, ऊपर बेचते चलिए, सिंपल स्ट्रेटेजी है, पोर्टफोलियो को चमकाइए।
बिल्कुल, ये राय शुगर सेक्टर पर जो मोमेंटम दिखा है आज के ट्रेडिंग सेशन में वो कंटिन्यू हो सकता है। काफी मिठास दिखी है और बजट तक ये मिठास कंटिन्यू होती हुई नजर आ सकती है। फोकस करते हैं हमारे अगले।